मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल में रहने वाली सुनीता हिंगवासिया इन दिनों बेहद खुश हैं। खुशी की वजह है इनके घर तक पहुँचा नर्मदा नदी का जल। शादी के बाद वे 80 किलोमीटर दूर भोपाल आईं और कुछ साल बाद नर्मदा नदी का जल भी पाइपलाइन के ज़रिए उनके घर तक पहुँच गया।
हम लोग तो बचपन से अटैच हैं तो हमको उस पानी यहाँ मिल रहा है तो हमें पूजा पाठ में उस पानी को लेने में बड़ी खुशी होती है।
मध्य प्रदेश में विंध्य और सतपुड़ा पर्वत से निकलने वाली नर्मदा 1312 किलोमीटर का सफ़र तय करती है। इस दौरान नदी साढ़े छः करोड़ लोगों की प्यास बुझाती है, यानी फ्रांस की जनसंख्या के बराबर लोग नदी पर निर्भर हैं। प्राचीन धर्म ग्रंथों में नर्मदा का जिक्र रेवा नदी के तौर पर हुआ है और इससे गंगा की तरह ही करोड़ों लोगों की आस्था जुड़ी हुई है। नर्मदा पर आस्था रखने वाले कुछ लोग पाइप से घर तक जल पहुँचाने की परियोजना का विरोध भी कर रहे हैं।
मैंने सन 2012 में जो हमारे नज़दीकी सांडिया ग्राम से पिपरिया नर्मदा जल योजना के अंतर्गत एक पाइपलाइन लाई जा रही थी, उसका विरोध किया। और यहाँ जो खनन द्वारा पानी उपलब्ध अपन कर रहे हैं तो फिर नर्मदा जी का शोषण काय के लिए करें अपन, इसका हमने निरंतर विरोध किया था।
नदी पर 30 बड़ी परियोजनाओं से 3623 मेगावाट बिजली और 36 लाख हेक्टेयर में सिंचाई होती है। बीते कुछ वर्षों में नदी पर निर्भरता इतनी बढ़ गई है कि नर्मदा अब मानसून में भी दम तोड़ती नजर आती है।
नर्मदा जी का सबसे बड़ा जो संकट है वो वर्तमान में जो रेत का तीव्रता से खनन किया जा रहा है जेसीबी पोकलेन मशीनों द्वारा, ये नर्मदा जी के लिए बहुत बड़ा संकट बना हुआ है।
मानसून में भी धान की सिंचाई भूजल से ही होती है, नतीजा बोरवेल सूख रहे हैं।
भूजल स्तर इतना नीचे चला गया तो कुएँ सब फैल हैं, अब ट्यूबवेल पे आ गए हैं, है ना। तो ट्यूबवेल में भी यही समस्या है कि टाइम बम की तरह ट्यूबवेल जो है हर साल नीचे पानी खिसकते जा रहा है।
होशंगाबाद जिले में नर्मदा नदी के 20 किलोमीटर के भीतर आने वाले गाँव के बोर भी सूख रहे हैं।
बोर फेल हो रहे हैं। अब नर्मदा जी का जहाँ से 20 किलोमीटर दूर है हम ज़मीन अपनी, तो वहाँ पे नर्मदा जी का ज़्यादा से ज़्यादा पाँच पाँच छः किलोमीटर का गैप है, तो वहाँ वहाँ जाकर भी मतलब पानी की कमी है।
पिछले तीन साल में जिले के पिपरिया और बनखेरी क्षेत्र में 1500 से अधिक बोर सूखे हैं और गर्मियों में भूजल स्तर 25 से 30 फीट नीचे चला गया है। होशंगाबाद में खेती में 45 से 60 फीसदी पानी का उपयोग होता है।
किसानों को मैं दोष नहीं दूँगा, किसानों के सामने जो विकल्प रखे गए खेती के, जो हरित क्रांति के खेती के विकल्प रखे गए कि आप संकर बीज लगाओ, और वो संकर बीज भी बनाए इस, इस तरीके से जाते हैं कि उसमें ज़्यादा पानी लगता है।
इलाके के कुछ किसानों ने रासायनिक खेती का नुकसान देखते हुए जैविक खेती को अपनाया है। ऐसी ही एक महिला किसान है प्रतीक्षा, जो बीते पाँच वर्षों से जैविक खेती कर रही हैं।
हमारी शुरुआत तो पहले खुद की खेती से हुई थी और जब हमने उसके फ़ायदे देखे, बाकी लोगों ने भी आके देखा कि उसमें प्रोडक्शन बढ़ा, एनवायरनमेंट को नुकसान भी नहीं होता है, मिट्टी की जो गुणवत्ता है वो बढ़ती है। सो आसपास के किसानों ने वो देख के वो उन्होंने भी स्टार्ट किया। आज हमारे साथ डेढ़ सौ से ज़्यादा किसान जुड़े हुए हैं और ढाई सौ एकड़ से ज़्यादा ज़मीन पे पैदावार हो रही है।
नर्मदा नदी को संकट में देख इस पर आस्था रखने वाली सुनीता हिंगवासिया भी चिंतित हैं।
पानी जिस दिन आया उस दिन हम लोग को बहुत खुशी हुई कि हम अपने मतलब जन्मभूमि के उससे अटैच हो गए हैं। साथ में ये भी लगता है कि नर्मदा नदी से उसमें कोई गलत प्रभाव तो नहीं पड़ रहा है या आगे चल के उनके लिए कुछ क्षतिपूर्ण ना हो।